हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr. Disha Prajapati, dental surgeon. आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ये एक हमारी पेशेंट है जिनका लोअर बकल फ्रीनम थोड़ा हाई है, जिसकी वजह से उनके दो दांतों में स्पेस हो गया है और साथ साथ उनका जो जीभ है वो भी टाइड है, जिसे tongue tie कहा जाता है। यानी कि जो उनका जीभ है या टंग है वो फ्लोर के साथ एक मस्कुलर अटैचमेंट से अटैच रहता है। आज हम इसी पेशेंट पे आपको ये अटैचमेंट रिमूव करके दिखाने वाले हैं लेज़र की मदद से। सो, सबसे पहले जहाँ से हम ये अटैचमेंट्स रिमूव करने वाले हैं, यानी कि बकली भी और टंग के अंदर के साइड पे भी tongue tie रिमूव करने वाले हैं, वहाँ पर हल्का सा एनेस्थेसिया का स्प्रे किया है और बाद में वो एरिया को एनेस्थेटाइज करने के लिए यानी कि सुन्न कर देने के लिए एनेस्थेसिया का इंजेक्शन दिया जा रहा है। दोस्तों, ये पेशेंट बहुत ही ज़्यादा छोटी सी थी, जिसकी वजह से वो डर के मारे से थोड़ा सा रो रही है। तो प्लीज़ वो चीज़ को ये वीडियो में इग्नोर करें, क्योंकि बड़े-बड़े पेशेंट्स भी डरते हैं डेंटल ट्रीटमेंट करवाने से। तो ये तो एक छोटी बच्ची थी जिनका tongue tie रिमूवल का हमने प्रोसेस किया है, वो भी लेज़र की मदद से। एक बार एनेस्थेसिया देने के बाद जैसा आप देख रहे हैं, ये पेन जैसा जो स्ट्रक्चर है वो लेज़र मशीन है, उसमें आगे एक कॉर्ड होता है, जैसा हमने एक और एक वीडियो में देखा था। तो धीरे धीरे जैसे जैसा ये लेज़र मशीन है उसका जो कॉर्ड होता है वो जैसे जैसे हम टिश्यू को टच करते हैं वो धीरे धीरे वहाँ से टिश्यू को रिमूव करता जाता है बिना ब्लीडिंग के। लेज़र रिमूवल बहुत ही अच्छा एक पेनलेस और ब्लीडिंग नहीं, कम ब्लीडिंग में होने वाला काम होता है, जो बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट होता है डॉक्टर के लिए भी और पेशेंट्स के लिए भी। आप देख रहे हैं कितनी आसानी से जो एकदम फ्रीनम था उनका हाई या जो भी फ्रीनम का मस्कुलर अटैचमेंट था वो आसानी से दो मिनट के अंदर हमने वहाँ से उसे रिमूव कर दिया था। जितना भी स्ट्रेच कर रहा था वो अटैचमेंट, वो सारा ही अटैचमेंट को अच्छे से लेज़र की मदद से हमने रिमूव कर दिया है। उसी तरह से जो tongue tie का स्ट्रक्चर है उसे भी हम धीरे धीरे लेज़र की मदद से वहाँ से रिमूव करेंगे। इनिशियली ये tongue tie का जो अटैचमेंट था वो बहुत छोटा सा दिख रहा था, बट जैसे जैसे हम ये अटैचमेंट रिमूव करते गए काफ़ी ज़्यादा डीप अटैचमेंट था ये पेशेंट का। अंदर के साइड से आप देख रहे हैं कि हम धीरे धीरे वो अटैचमेंट को वहाँ से रिमूव कर रहे हैं। पेशेंट थोड़ा सा डरा हुआ था क्योंकि डेफिनेटली वो एक छोटा बच्चा था, सो किसी भी डेंटल प्रोसीजर से डरना ऑब्वियस होता है। आप देख रहे हैं जैसे जैसे हम उसको रिमूव करते जा रहे हैं उसका टंग उतना ऊपर होता जा रहा है। दोस्तों, tongue tie को रिमूव करना इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि जो आपकी टंग होती है या जीभ होती है उसकी मूवमेंट को वो रिस्ट्रिक्ट कर देता है। न टंग पूरी तरह से बाहर आ सकता है, ना आप आपके जो भी पैलेट या ताड़ू बोलते हैं वहाँ पे टंग को टच कर सकते हैं, और कुछ कुछ वर्ड्स बोलने के लिए भी वो वर्ड्स क्लियर नहीं बोल पाते हैं। इसकी वजह से ये tongue tie का जो भी अटैचमेंट है उसे रिमूव करना ज़रूरी है। आप देख रहे हैं वो रिमूव करने के बाद कितना बड़ा अटैचमेंट था जो हमने लेज़र की मदद से अच्छे से रिमूव कर दिया है।
आप देख रहे हैं धीरे धीरे से वो जो भी टिश्यू अटैचमेंट थे वो हम चेक करते जा रहे हैं और वहाँ से उसे आसानी से रिमूव भी करते जा रहे हैं। क्योंकि ये लेज़र से किया जा रहा है इसलिए आपको इतना सिंपल लग रहा है। पहले यही चीज़ सर्जिकली होती थी तो वहाँ पे स्टिचेस भी देने पड़ते थे, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग भी होती थी, बट now days laser की वजह से ना ब्लीडिंग होती है और ना ही वहाँ पे किसी भी प्रकार के टाँके देने पड़ते हैं, ना ही पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव भी यानी कि प्रोसीजर के बाद भी उनको किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है। सिर्फ एक दिन प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद एक दिन तक उनको हल्का सा वहाँ पे पेनफुल लगता है, जिस जो हम मेडिसिन से रिलीव कर सकते हैं। अब देखिए उनका अभी ऑलमोस्ट पूरा ही अटैचमेंट वहाँ से रिमूव हो चुका है। हम आपको अभी फाइनल पोजीशन भी दिखाएंगे। देखिए आप देख रहे हैं कितना सारा अटैचमेंट था जो वहाँ से अच्छे से रिमूव कर दिया है लेज़र से, बिना ब्लीडिंग के और बिना टाँकों के। आप ये फ़ोटो में भी देखेंगे कंपैरिजन कि पहले उसका टंग कितना बाहर आ रहा था और अब प्रोसीजर के बाद कितना बाहर आ रहा है।
वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है और यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए BELL icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सारी ही वीडियो के notifications आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that keep smiling, bye.